फर्स्ट ग्रेड हिंदी की तैयारी करने वाले सभी अभ्यर्थियों को मेरा नमस्कार। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। और अगर आपको वीडियो साफ नहीं दिखाई दे रहा तो कोने पे देखिए तीन बिंदु, उसको क्लिक करिए और उसमें क्वालिटी एक सौ चौवालीस या दो सौ चालीस है तो उसको तीन सौ साठ या चार सौ अस्सी कर लीजिए तो आपको एकदम क्लियर साफ दिखाई देगा। तो अपना चल रहा था आदिकाल, तो वीडियो चौथा है जो आज मैं लेकर आया हूँ अपभ्रंश साहित्य का। तो देखिए अपभ्रंश साहित्य में भरतमुनि ने अपभ्रंश को देशभाषा कहा है। अपभ्रंश नाम पहले पहल वल्लभी के राजा धारसेन सेकंड के शिलालेख में मिलता है। ये किसने कहा है? रामचंद्र शुक्ल ने। स्वयंभू सात सौ छियासी ईस्वी के आसपास कर्नाटक निवासी अपभ्रंश का प्रथम कवि, उपनाम अपभ्रंश का वाल्मीकि और इनकी प्रमुख रचनाएं हैं पयुमचरियु जो है रामकथा और कड़वक शैली में और प्रथम प्रयोगकर्ता कड़वक शैली के प्रथम प्रयोगकर्ता माने जाते हैं स्वयंभू। और जो पूर्ण है प्रेमचरियु। तो कई बार ये पूछ लिया जाता है कि प्रेमचरियु कृष्ण कथा है या राम कथा, तो राम कथा। तो देखिए राहुल सांकृत्यायन ने काव्य धारा बनाते समय इसका विशेष रूप से प्रेमचरियु का अध्ययन किया था। जिस प्रकार नौवीं सदी में प्रथम नौवीं सदी में प्राकृतिक पिंगलम महत्वपूर्ण है, उसी प्रकार आठवीं सदी में प्रेमचरियु महत्वपूर्ण है, ये कहा हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। अन्य रचनाएं रीठमणि चरियु, स्वयंभू छंद और नागमणि चरियु। इसकी अधूरी रचनाएं इनके पुत्र त्रिभुवन ने पूरी की। और चौपाई छंद जो अपभ्रंश में है वो पंद्रह मात्राएं हैं। तो चौपाई छंद है जो अपभ्रंश में, उसमें कितनी मात्राएं? पंद्रह मात्राएं हैं। पुष्पदंत दसवीं शताब्दी। पुष्पदंत या पुष्प एक ही कवि है, ये कहा है हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। देखिए स्वयंभू को अभिमान मेरु कहते थे कौन? हजारी प्रसाद द्विवेदी। उपनाम अपभ्रंश का वेदव्यास। ग्रंथ महापुराण तिरसठ महापुरुषों की चर्चा है इसमें। महापुराण में कितने? तिरसठ महापुरुषों की चर्चा है। राम कथा भी है। और अणेचर्यु, जसरचर्यु जो यशोधरा चरित्र भी कहते हैं। चतुर्मुख हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार आदिकाल में तीन प्रकार के काव्य बंद माने गए हैं, दोहा, गेपद और पद्यदिया। और चतुर्मुख पद्यदिया के जन्मदाता एवं सबसे बड़े कवि माने जाते हैं।
धनपाल, दसवीं सदी, भविष्य का ग्रंथ इनका महत्वपूर्ण है। अब्दुल रहमान, बारहवीं तेरहवीं सदी, और इसका ग्रंथ है संदेश रासक, और इसमें एक सौ अट्ठाईस छंद है जो खंड काव्य है। हिंदी का प्रथम ज्ञात मुसलमान कवि और संदेश रासक ये खंडकाव्य है, और विक्रमपुर की विरहणी कथा और इसमें एक सौ अट्ठाईस छंद है। रासो परंपरा की प्रथम एवं प्रमाणिक रचना है। चौबीस सताईस प्रकार के छंदों के साथ इसमें मुख्यतः रासक छंद का प्रयोग किया गया है। नक्शिक परंपरा के साथ बारह मासा शैली का प्रथम प्रयोग इसमें माना जाता है। तो देखिए ये प्रश्न इंपॉर्टेंट बनता है यहाँ कि संदेश रासक है जो नक्शिक परंपरा के साथ बारह मासा शैली का प्रथम प्रयोग इसमें माना जाता है। कनकामर मुनि, इसकी एकरकंड चरियु, जिनदत्त सूरी उपदेश रसायन रास, ये बत्तीस छंदों की रचना है। जो हिंदू के परमात्म प्रकाश और योगसार, और राम सिंह के पाउर दुआ जो इंद्रिय सुख से संबंधित, और सारंगधर है सारंगधर की पद्धति जो सुक्ति ग्रंथ है। प्राकृतिक पैंगलम, इसके रचयिता है लक्ष्मीधर हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार। इसमें सारंगधर, जजल, बब्बर और विद्याधर आदि कवियों की रचनाओं का संकलन है। इस पर पश्चिमी हिंदी का प्रभाव भी है। प्राकृतिक एवं अपभ्रंश के छंदों का वर्णन और मेरुतुंग ने प्रबंध चिंतामणि नामक एक संस्कृत ग्रंथ भी लिखा, जिसमें मुंज के द्वारा मृगावती के लिए लिखे गए कुछ अपभ्रंश के दोहे भी शामिल हैं। दोहा या दुआ अपभ्रंश का प्रमुख छंद है। जिस प्रकार गाथा कहने से प्राकृत का बोध होता है, इसी प्रकार दुआ का संबंध अपभ्रंश से है। तो ये प्रश्न भी यहाँ इंपॉर्टेंट बनता है। दोहा है जो प्राकृतिक और दुआ का मतलब समझे अपभ्रंश से है। ये कहा है रामचंद्र शुक्ल ने। सिद्ध साहित्य, तो देखिए दो नंबर पे है सिद्ध साहित्य। तो सिद्धों द्वारा जनभाषा में लिखित साहित्य के सिद्ध साहित्य कहा जाता है। बौद्ध धर्म की महायान शाखा, तो तंत्रयान, वज वज्रयान, सहजयान का प्रचार करने के लिए इनके द्वारा साहित्य रचा गया। बिहार में नालंदा, विक्रमशिला इनके प्रमुख केंद्र थे। इनकी संख्या चौरासी मानी जाती है। वैदिक तथा कर्मकांड के घोर विरोधी तांत्रिक क्रियाओं में आस्था और वर्ण व्यवस्थाएँ, छुआछूत का विरोध, उल्टवासी शैली का प्रयोग और पंचमकार, मांस, मत्स्य, मदिरा, मैथुन, मुद्रा, प्रज्ञोपाय, मासुक और रहस्यवादी, गुरु महिमा, इनकी साधना विकृत थी। इनकी भाषा संध्या भाषा भी कहा जाता है। रचनाएँ दो रूपों में मिलती है, दो आकोश, चर्यापद और प्रमुख कवि इसके प्रमुख है सहरपा, जिसको सरोज वज्र भी कहा जाता है, राहुल वज्र और सरोरू भी उपनाम है इसके, और श्रेयपाद। सात सौ उनहत्तर ईस्वी में सहजयान के प्रवर्तक प्रथम सिद्ध कवि माने जाते हैं। नालंदा में आचार्य थे, हिंदी के पहले कवि माने जाते हैं। ग्रंथ बत्तीस लिखे हैं इन्होंने। इनकी पंक्ति जैसे जई मन पवन ने संचरई रवि शशि ना पवेश, नाद न बिंदु न रवि न शशि मंडल पियरेस। तो ये पंक्ति है सरपा की। सबरपा, तो इनका जन्म सात सौ अस्सी ईस्वी में सरपा के शिष्य हैं चर्यापद और सबरपा थे जो सरपा के शिष्य थे और इनके चर्यापद हैं और सबरों जैसा जीवन यापन करने के कारण इन्हें सबरपा कहने लगे, तो ये सबरपा कहलाए। लुईपा सबरपा के शिष्य थे। उड़ीसा के राजा धनपाल के समकालीन थे। चौरासी सिद्धों में सर्वोच्च कवि थे। इसके लिए पंक्ति है क्रावा तरुवर पंच विडाल, तो ये लुईपा की पंक्ति है। और कणप्पा कर्नाटक के ब्राह्मण 820 ईस्वी में जन्म हुआ इसका। जालंधर पा के शिष्य थे। इनके द्वारा रचित ग्रंथों की संख्या चौहत्तर है। इनकी भाषा को टकसाली भाषा कहा गया है। फिर देखिए डोमीपा, मगध के क्षत्रिय परिवार में 840 ईस्वी में जन्मे। विरूपा के शिष्य, 21 ग्रंथ लिखे। योगचर्या, डोम्बी गीतिका, दिवकोश प्रसिद्ध ग्रंथ है इसके। कुकरीपा कपिल वस्तु के ब्राह्मण, चरपटिया के शिष्य और राजशेखर राजशेखर की कपूर मंजरी में भैरवानंद नामक सिद्ध की चर्चा की गई है। चौरासी सिद्धों में मणि भद्र मणिभद्रा, लक्ष्मीकरा और कनक कनकतापा नाम की तीन योगिनी भी हुई थी। सिद्धों के साहित्य के संपादन कार्य का शुभारंभ पाश्चात्य विद्वान बेडल ने किया है। ये किसने कहा है? डॉक्टर बच्चन सिंह। सिद्धों द्वारा अपनाई गई शैली पर जैन कवियों की मंगोलियन शैली का कुछ प्रभाव दिखाई देता है। कबीर का अक्खड़पन, भक्ति काव्य की सामाजिक चेतना, योग साधना में रहस्यवाद मूलतः सिद्धों की देन है। जयदेव, विद्यापति, सूरदास के गीति काव्य का आधार सिद्ध साहित्य ही है। जो जनता नरेशों जो जनता नरेशों की स्वेच्छाचारिता, पराजय या पतन से त्रस्त होकर निराशावाद के गर्त में गिरी हुई थी, उनके लिए इन सिद्धों की वाणियों ने संजीवनी का काम किया। ये किसने कहा? हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो आज यहीं तक पढ़ेंगे और अगला वीडियो होगा नाथ संप्रदाय। तब के लिए धन्यवाद। जय।